वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते संगजी जिमे के अपां जानने आप पंजाब गुरुवां पीरादी तर थी ते इस दा इटा माड़ा हालके में हो गया असरवेश संगजी गुरु नानक देव जी अपने टाइम तो ही ये सब कुछ दस गहसन इस दे अपां एक गुरु नानक देव जी दी साखी सांजी कर लग गया उस ना सारा कुछ कलीर हो जावेगा जी संगजी एक वार गुरु नानक देव जी येते पाई मरदाना जी एक पिंड़ दे विच गय पिंड़ दे बाहर उन्ना ने अपना विसेभा कर लिया पाई मरदाने ने गुरू जी नू आखिया कि गुरू जी पोख बहुत लगी है मैंनू इजाज़त दाओ ता मैं पेंड विच्चों कुछ खान ली लेयाओ गुरू जी ने कहा पाई मरदाने जाओ पेंड चों कुछ खा पियाओ पाई मरदाना गुरु जुदे हुकमन सार जदों ओहो एक कारदे विच गए ते कुछ खान ली मंगया तां उस कारदे मेंबर ने उननों बहुत बुरा पला किया ते नाली के हाथ उसी बहुत पखंडी हो सो ऐसी तरह ओ दूसरे तीसरे चौते पज़मे कार गए तां सारे जाने ने एही जवाब देता ते पाई मरदाना जी नू बुरा पला कै के पिंड विच्चों काड़ देता पाई मरदाना जी गुरु नानक देव जी कुल ओने हन अते सारी विध्या दस्धे हन गुरु नानक देव जी उना पिंड वाले नू एक एंदे हन के तुसी एथे वास्ते रहो अते पाई मरदाना जी एते गुरु नानक देव जी अगे एक होर पिंड विच्च जान दे हन अते पिंड दे बार अपना विसेवा कर दे हन पहला दी तरहां पाई मर्दाना जी फिर पेंट वेच जान्दे हन कुछ खान दा समाण लैन लई ओहो इक कार विच जान्दे हन ता ओकार दे मैंबर उना दी बहुत सिवा करदे हन अते बाकी सारे नुमी दाल दे हन के इधे सादू मात्मा आये हन पिंट वाले गुरु नानक देव जी नू बहुत जोर लगाँ दे हन के गुरु जी तुसी साथे कार आऊ आँ असी तअए सेवा करना जाऊने हां पिंट वाले नू कें दे हन तुसी उज़ड जाऊ एए कह गुरु जी पाई मरदाने ना अग्ये चाल पें दे हन पाई मरदाना बड़ा हरान हुंदा है कि जित्थे साठी सेवा नहीं होई उत्थे गुरू जी ने वार देता है कि तुस्मी वास्दे रहो हाथे जिन्ना ने साठी सेवा की थी ओनानो गुरू जी ने उजड़ जाओ दावार देता है हार के पाई मर्दाना ने गुरु नानकदेव जी कुनों पूछ ही लिया कि गुरु जी एक ही कौतक बरताया है फिर गुरु जी पाई मर्दाना जीनों समझाओ देहान के जिनना ने साठी सेवा नहीं की ती ओना दी नियत बहुत माड़ी सी अते उननों इसकर के वस्दे रहो केहा है के जेकर ओ एत्थूं के ते होर जानगे तां सार्यानों अपने वरगा बनाँगे तां इस तरह समाज विच बहुत सारा गंद पैदा हो जाएगा अते दूसरे ने जिनना ने साठी सेवा बहुत कीती है उननों उजड जाओ इसकर के केहा है के ओ जित्थे वी जानगे ओ अपने वरगे वदिया इंसान बनाँगे सार्यानों इस तरह समाज दा पड़ा हो वेगा पाई मरदाना जी गुरु जी दी ए उच्छी सोच वेके गुरु जी दे पैरी टिक पै इस ते संगड जी गुरु गोमी सेंग जी ने में जफर नामें वेचित कांबारे एक कहा है एतबाही है हुई उजडे वसावन वास्ते हून संगड जी आपन सारे समझ ही गये हो वांगे के पंजाब दा इडा माडा हाल क्यूं हो गया होन संगत जी जेकर ठारा सो उन्तालीतो बाद 1947 जां 1984 वेच पंजाब नाल ए तका ना हुन्दा तां गुर नानक देव जी दी बनाई फुलवाडी पाव सिखाने इना प्रफूलत नहीं होना सी संगत जी जरा सोचो जेकर सिख रायदा अंत ना हुन्दा पंजाब नाल एना तका ना हुन्दा तां पंजाब दे लोकाने इथे ही रह जाना सी पाव किसे ने बार जान दी कोशिश ही नहीं करनी सी तां गुर नानक देव जी दी लाई होई फुलूवाडी इननी प्रफूलत नहीं सी होनी आज हर सिख मान मैसूस करदा है के कैनेडा, अमेरिका, इंगलेंड वर्गे देशें मेच सिख बहुत वड़े वड़े ओदियां ते हन सो संगर जी होन अपन सारे समझी चुके होंगे के ए सब कुछ जो भी हो रहा है ए अकाल प्रुखदे हुकम वेच हो रहा है आज पंजाबी वर्डे हर कोने कोने तक पहुंच चुका है अते गुरु नानक देवजदा लंगर दिया सिवामा ला के अपना तर्म दस रहा है सो ए चंगे आया चंगे लोकानू पसांद आउदिया हन अते ओहो तरम दी तरीफ कर दिया हन सो एस तो अपनू एस समझ आउदी है के अकाल पुरु सारी दुनिया ते चंगे लोक वेखना चाउदा है सो वाहिगुर जी फिरमाओ दे हन हुकमे अंदर सब को बार हुकम ना कोई सो संगत जी वाहिगुर दी बानी पढ़िये अते चंगे समय दी उडी करिये वाहिगुर जी साड़ा काम सिर्फ इना ही है के साचनू साचते चूटनू चूट केना जिते कि सेनल तकाउंदा है उते अवाज उठाउनी बाकी सब कुछ आप अकाल पुर्क सहाई हो के आप कार रहा है गुरु जी फर मौदेहन वेच दुनिया सेव कमाईए तां दरगे बैसन पाईए वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते